दाका प्रियोग सिंगलर कोमन नौन के पहले करना है आप सभी को पता हैं कुछ हैसे नौन ने जिनके पहले दाका प्रियोग निश्चीत रुप से क्या जाता है पहलान बाद है रमायन एक महाकाव्य है तो होली बुक के पहले दाका प्रियोग करते हैं ठेक है रमायन एक महाकाव्य है तो जो भी महाकाव्य का नम होता है उसके पहले दाका प्रियोग करते हैं सिंप्ली जो होली बुक्स होते हैं उनके पहले दाका प्रियोग करते हैं ठेक है तो दा बाइबल दा बाइबल दा भाववद गीता एंड दा कुरान आर आलसो इपिक्स ध्यांदना है कि दा बाइबल दा भाववद गीता एंड दा कुरान आर आलसो इपिक्स यहाँ पर इपिक्स में एस लगाएं ठीक है क्योंकि जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल फार्म में है ठीक है इसलिए आपर कंप्लिमेंट में एस या यास का पुरियो होगा ठीक है अब है गंगा एक लंबी नदी है इंगलिस में गंगेज लिखते है ठीक है अब है गंगा बहुत परसित है यमना बूडी गंडग और बागमती भी परसित नदिया है दा यमना दा बूडी गंडग एंडग दा बागमती आर आलसो फेमस रिवस यमना बूडी गंडग और बागमती भी परसित नदिया है दा यमना दा बूडी गंडग एंडग दा बागमती आर आलसो फेमस रिवस ठीक है अब है हिमाल्या भारत के उत्तर में है हिमाल्या भारत के उत्तर में है अब है हिमाल्या इज इज इन नौर्थ आफ इंडिया अवे हिंडूस्तान एक परसित समाचार पत्र है दा हिंडूस्तान एक परसित समाचार पत्रों के नौर्म के पहले दा का प्रियोग करते हैं ठीक है यहां पर हिंडूस्तान प्रोपर नाउन की तरह नहीं है ठीक है समाचार पत्र का नौर्म है इसलिए उपर दा का प्रियोग हुआ है अब है तबला ब्यार में परसित है दा तबला एज हैमस इन ब्यार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है इसलिए इसके नाम के पहले दा का प्रियोग की है हार्मोनियम एक वाद यांत्र है दा हार्मोनियम इस ए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट या भी क्या है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है इसलिए इसके पहले दा का प्रियोग की है हार्मोनियम एक वाद यांत्र है दा हार्मोनियम इस ए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट अब है ताजमाल बहुत प्रसिद्ध है, तो historical place है इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, दा, ताजमाल is very famous, अब है लाल कि लाल लाल है, तो यह भी historical place है, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, दा, रेड फोर्ट इस रेड, ताजमाल संग मर्मर से बना है, historical place है, तो दा का प्रयोग करेंगे, दा, ताजमाल is made of marvel, अब है, रिपल्स एक जहाज था, आपको पता है, जहाज हवाय जहाज इस अब के नम के पहले भी दा का प्रयोग करते हैं, तो दा का प्रयोग करेंगे, दा, अब है, प्रसंत महासागर बहुत गहरा है, तो दा, Pacific Ocean is very deep, आपको यह भी पता है, कि किसी भी समुद्र या महासागर के नम के पहले दा का प्रयोग करते हैं, तो प्रसंत महासागर बहुत गहरा है, दा, Pacific Ocean is very deep, आवे, बंगाल की खारी बहुत गहरी है, दा, बे, ओफ, बेंगाल is, बेंगाल की खारी बहुत गहरी है, क्या जाता है फ़र इकजम्पल सीता सबसे सुन्दर लटके है शीता इस दो मुंस्ट बीटिफुल करी रम सबसे अच्छा लटका है रम इस दा बेस्ट वार यादि एड्शेक्टिव का पर्योग नाउन के तरह हो तब उनके पेले दा कपरियोग किया जाता है फर एकजम्पल यहाँ पर दा पूर और दा ब्लाइंड को प्लूरल नमर में समझा जाता है Heavenly bodies यानि कि अकाशिया पिलो के नमों के पहले दा गब्रयोग किया जाता है पर इजमपल दा मून, दा अर्थ, दा सं, दा सेटर्न, दा मार्स, 80C कर्म सुचक संख्य है, जब अक्षरों में लिखी जाती है, तब उनके पहले दा कब्रयोग किया जाता है दा फर्स्ट वाय, दा सकेंड गर, 80C पहला नवाद है, स्यामा मेरे मुहले की सबसे सुंदर लर्की है तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे स्यामा इस दा मोस्ट बीटिफुल गर्ल अफ माइ वार्ड आप वार्ड या भी एस्ट्रीट भी लेक सकते है द्यान दना है कि स्यामा मेरे मुहले की सबसे सुंदर लर्की है स्यामा is the most beautiful girl of my world या फिर आप लेक सकते हैं, of my street यहाँ पर द्यान दना है कि most क्या सुपर रेलेटिव डिडिगी है इसलिए इसके पहले दा का प्रयोग क्या गया है अगे वो मेरे बर्ग का सबसे तेज लर्का है. He is the most intelligent boy of my class. ग्यां दिना है कि वो मेरे बर्ग का सबसे तेज लर्का है. He is the most intelligent boy of my class. अब यहां पर दाका प्रियोग इसलिए कि है क्योंकि मोस्ट का सबसे तेज लर्का के लिए सबसे मातपुर्ण प्रस्न है. This is the most important question for the examination. यहां परिच्छा के लिए सबसे मातपुर्ण प्रस्न है. This is the most important question for the examination. यहां पर द्यान देना है most क्या है superlative degree है इसलिए आपर दाका प्रियोग की है. अब एक गरीब लोग इमंदार होते हैं. The poor are honest. मैंने आपको बताया है कि यदि adjective का प्रियोग नौन की तरह हो, यहां पर इसका प्रियोग नौन की तरह हो है न, यह subject का कम करा है, तब उसके पहले दाका प्रियोग करते हैं. और यहां पर दार लगाने का मतलब होता प्लूरल नमर में समझा जाता है, और जब यह प्लूरल नमर है इसलिए यहां पर आर का प्रियोग की है. गरीब लोग मंदार होते हैं, the poor are honest. अमीर लोग घमंडी होते हैं, the rich are proud. यहां देना है कि अमीर लोग घमंडी होते हैं, the rich are proud, यह भी क्या adjective है और इसका प्रियोग नाउन के तरह होगा है, तबी तो यह subject का कम कर रहा है, और आपको पता है कि यहादी adjective का प्रियोग नाउन के तरह होता उनके पहले दाका प्रियोग करते हैं, और तब इसे प्लूर are weak, यहां पर भी same thing है, adjective का प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए दाका प्रियोग की है, plural sense है, इसलिए और का प्रियोग की है, यहाद परिश्रमी होते हैं, the young are laborious, यहाँ पर भी same thing है, young, यह क्या adjective है, और इसका प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए दाका प्रियोग की है, और plural sense है, इसलिए और लगा है, अब है, अंधे आसाहीन होते हैं, the blind are hopeless, यहाँ पर भी adjective का प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए दाका प्रियोग की है, प्लूरल सेंस है, इसलिए और लगा है, अब यह गरीर की मदद करो, help the poor, यहाँ पर भी adjective का प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए इसके पहले दाका प्रियोग की है, गरीब की मदद करो, help the poor, अब है, अमीर लोग दयालू नहीं होते हैं, the rich are not kind, अमीर लोग दयालू नहीं होते हैं, the rich are not kind, यहाँ पर भी adjective का प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए दा का प्रियोग की है, plural sense हो जाता है, इसलिए आर लगा है, अब अंधे लोग मुर्ख नहीं होते हैं, the blind are not foolish, यहाँ पर भी adjective का प्रियोग नाउन के तरह होगा है, इसलिए दा लगा है, plural sense है, इसलिए आर लगा है, अंधे लोग मुर्ख नहीं होते हैं, the blind are not foolish, अब है सूरी गोल है, the sun is round, ज्याने ना है, sun क्या है, heavenly body है, अकासिया पिंड है, इसलिए इसके नाम के पहले दा का प्रियोग होगा, ठीक है, तूरी गर्म रहता है, मैं आपको याद दिला दूँ, यदि किसी वाग क्यांत में होता है, रहता है, या लगता है, त्यादी ल सभाव का बोदो, तब उस वाग का अनवाद हम क्या करते है, इसे मार लगा करी करते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर है सूरी गर्म रहता है, तो the sun is hot, या दिना है, कि गर्म रहना सूरी का क्या है, सभाव है, इसलिए यहाँ पर इसे मार से इसका अनवाद हम कर सकते हैं, ठीक पिर्थ भी हमारी मां है, the earth is our mother, earth क्या है, heavenly बढ़ी है, अकासिया पिन है, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, पिर्थ भी गोल नहीं है, the earth is, note, round, same thing है, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, heavenly बढ़ी है, पिर्थ भी अमार नहीं है, the earth is, note, immortal, heavenly body, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, चन्द प्यारा है, the moon is, lovely, अकासिया पिन है, heavenly body, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, चन्द आकर्शक है, the moon is, attractive, चन्द आकर्शक है, यह भी heavenly body है, अकासिया पिन्द, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, आकास नीला है, the sky is blue, heavenly body, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, चन्द आरा चमकिला होता है, the star is bright, heavenly body है, इसलिए दा का प्रयोग करेंगे, सीता पहली लरकी है, the star is the first girl, यहाँ पर ध्यान देना है, the star is the first girl, मैंने आपको शुरू में बताया, यदि क्रम सुचक संक्यों को अक्छरों में लिखा जाता है, तब उनके पहले हम दा का प्रयोग करते हैं, ठीक है, January साल का पहला मेन होता है, January is the first month of the year, आपको पता है कि क्रम सुचक संक्यों यानि कि ordinary नंबर को यदि सब्दों में लिखा जाता है, तब उसके पहले दा का प्रयोग किया जाता है, आपको यह भी पता है कि सुपर्नेटिव डिगरी के पहले दा का प्रयोग किया जाता है, इमन्दारी सबसे अच्छी निती है, ओनेश्टी इस दा वेस्ट पोलिशी, अब यह दसमा प्रस्ण है, यह दसमा प्रस्ण है, इस इस दा टेंद क्वेस्टन, और इनरी नंबर को सब्दों में लिखा गया है, वर्ट्स में लिखा गया है, इसलिए उसके पहले ताका प्रियोग नहीं किया जाता है। पहलान वाद है रम एक लरका है। यह तो जनरली सिम्पल था ठीक है। अब रमायन के रम बादूर है। पहले बनाते हैं फिर इसे एक्स्प्लेंट करेंगे। दा रम अफ दा रमायन इस ब्रेव। ध्यान देना है कि दा रम अफ दा रमायन इस ब्रेव। आपको पता है कि जनरली प्रोपर नाउन या फिर अनकॉंटेवल नाउन के पहले दा का प्रियोग नहीं करते हैं। इसलिए यहां पर दा लगा सकते हैं। दूसरा बात यह क्या है रमायन या तो एक महाव काव या और आपको यह भी पता है किसी महाव काव या होली बुक के पहले दा का प्रियोग नहीं करते हैं। किन्तु यहां पर्दा का प्रियोग निश्चिता का बोल करने के लिए क्या गया है? The realm of the Roman is brave. अब आप काली दास एक महान कभी हैं? काली दास is a great poet. अब आप वे भारत के सेक्सपियर हैं? यहां पर वे आदर सूचक है, इसलिए ही का प्रियोग करेंगे, ठीक है? He is वे भारत के सेक्सपियर हैं. He is the सेक्सपियर of India. यहां देना है कि यहां पर भी proper noun के पहले दा का प्रियोग किये हैं, क्यों? क्योंकि इसके बाद preposition प्लस noun है, ठीक है? वे भारत के सेक्सपियर हैं, He is the सेक्सपियर of India. अब यहां दूद लाबदायक होता है. Milk is useful. जेनरली समान यार्थ में uncountable noun या material noun के पहले दा काप्रियोग नहीं करते हैं. अब यहां गाय का दूद लाबदायक होता है. यहां देना है कि गाय का दूद ठीक है? यहां देना है, आपको पता है कि जेनरली प्रोपर नौन या फिर uncountable noun के पहले दा काप्रियोग नहीं करते हैं. कि यहां पर क्या है? इस uncountable noun के बाद preposition है, पलस noun है. इसलिए दा काप्रियोग निशिता कापोल करने के लिए करेंगे. गाय का दूद लाबदायक होता है, the milk of the cow is useful. अब है सोना आकर्शक होता है. गोल्ड इज़ एट्रेक्टिब. समान नियर्थ में uncountable noun के पहले आप्रियोग नहीं करेंगे. भारत का सोना आकर्शक होता है. अब यहाँ पर निशिता का बोद करने के लिए आचुकी इसके बाद क्या आए? अनकॉंटेबल noun के बाद preposition प्लस noun है. इसलिए आपर दाका प्रियोग करेंगे निशिता का बोद करने के लिए. अब है सोना आकर्शक है. दा गोल्ड इज़ एट्रेक्टिब. घ्यांदेना है कि सोना आकर्शक है. किसी निश्ची सोना का जिक्र है. ठीक है. जो वक्ता है, जो कह रहा है, वो इससे पूर्व परिचित है. अर्था अनकॉंटेबल नोन के पहले भी दाका प्रियोग निश्चीता का बोद करने के लिए करेंगे. सोना आकर्शक है. दा गोल्ड इज एट्रेक्टिब. ये जेनरली नहीं का गया ठीक है. किसी पार्टिकुलर, किसी विश्ची सोना के बारे में का रहा है. इसलिए दाका प्रियोग करेंगे. अब पनी गंदा है. सेम थिंग. दा वाटर इज डर्टिब. यहाँ पर भी किसी पार्टिकुलर, किसी विश्ची पनी का जिक्र है. इसलिए निश्चीता का बोद करने के लिए का प्रियोग होगा. अब इस नदी का पनी गंदा है. इस नदी का पनी गंदा है. यह क्या है? Uncountable noun है. किन्टो इसके बाद pre-position है. और फिर क्या है? नउन है, इसले इसके पहले दाका प्रयोग करेंगे कुट्ते खतरनाक होते हैं Dogs are Dangerous आपको पता है कि कुट्ते खतरनाक होते हैं Generally, plural, contable noun या common noun के पहले दाका प्रयोग नहीं करते हैं कुट्ते खतरनाक होते है, dogs are dangerous अब है, इस सहर के कुट्टे खतरनाक हैं, the dogs of this town are dangerous, इस सहर के कुट्टे खतरनाक हैं, the dogs of this town are dangerous, dogs क्या है, plural countable known है, फिर भी दा का प्रियोग हुआ, क्योंकि इसके बाद preposition plus known है, ठीक है, और यहाँ पर आर का प्रियोग subject के अनुसार क्या गया, ठीक है, the dogs इसके अनुसार क्या गया, अब है कुट्टे खतरनाक हैं, the dogs are dangerous, यहाँ पर दा का प्रियोग निश्चिता क्या बोद करने के लिए क्या गया, ठीक है, किसी particular, किसी vicious पुत्ते का जीकर है, जिससे की वक्ता पुर्व परियोग निश्चित है, इसने आपर दा का प्रियोग क्या गया, ठीक है, अब है सुन्दर्ता एक कीमती रत्न है, beauty is a precious game, सुन्दर्ता एक कीमती रत्न है, beauty is a precious game, आपको पता है, beauty क्या abstract नहुन है, अर्था uncountable नहुन है, समान अर्थ में इसके पहले articles नहीं लगाते हैं, ठीक है, कश्मीर की सुन्दर्ता प्रसिद्ध है, the beauty of कश्मीर is famous, यहाँ पर क्या है, है तो यह uncountable नहुन, किन्तु इसके बाद preposition प्लस नहुन है, इसलिए दा का प्रियोग करेंगे, कश्मीर की सुन्दर्ता प्रसिद्ध है, the beauty of कश्मीर is famous, अब है, इमन्दारी एक अच्छी निती है, honesty is a good policy, समाने अर्थ में uncountable नहुन के पहले आर्टिकल का प्रियोग नहीं करते हैं, इमन्दारी एक अच्छी निती है, honesty is a good policy, अब है स्याम की इमन्दारी प्रसिद्ध है, the honesty of son is famous, honesty क्या uncountable नहुन है, किन्दो इसके बाद प्री पोजीशन प्लस नहुन है, इसलिए आर्टिकल का प्रियोग होगा, सची दोस्ती दुरलाव है, true, true friendship is rare, हैंद ना है, friendship क्या है, abstract नहुन है, uncountable नहुन है, ठीक है, इसलिए आर्टिकल का प्रियोग नहीं करेंगे, true friendship is rare, अब है, सची दोस्ती दुनिया में सबसे अच्छी चीज है, true friendship is the best thing in the world, यहां पर जो आर्टिकल का प्रियोग किये है, क्योंकि यह क्या है, superlative degree है, इसलिए इसके पहले आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, ठीक है, अब है, राम और सुग्रीव की दोस्ती अनु करनिया है, थ्यांदना है, राम और सुग्रीव की दोस्ती अनु करनिया है, दाफ्रेंडशिप ओ राम और सुग्रीव is immutable, आब है, यहां पर इसका प्रियोग क्योंकि है, कारन है यहां पर हीजे मार का प्रियोग जो होताँ है, इसके अनु का इनुसार होताँ है, दाफ्रेंडशिप ठीक है, क्रिश्न एंड सुदामा एज फेमस क्रिश्न और सुदामा के बीच की दोस्ती परशिद्ध है The friendship between क्रिश्न एंड सुदामा एज फेमस भ्यान देना है कि इस friendship के अनुसार यहां पर इज अमार का प्रियोग करेंगे ठीक है अंग्रेजी एक समरिद्ध भासा है English is a rich language भ्यान देना है कि आपको पता है कि भासाओं के नम के पहले समाने अर्थ में आटकिल्स का प्रियोग नहीं करते है अब आप बोलोगे यहां पर मैं यह क्यों किया तो language क्या है countable noun है ठीक है इसलिए इसके नम के पहले आटकिल्स का प्रियोग करेंगे यदि इसके पहले कोई adjective है तो adjective के ठीक पहले करेंगे ठीक है अब है हिंदी एक रोचक वासा है Hindi is an interesting language Same thing है अब है उत्तर प्रदेश की हिंदी अच्छी है The Hindi of उत्तर प्रदेश एच गुड़ यहांदन है उत्तर प्रदेश की हिंदी अच्छी है The Hindi of उत्तर प्रदेश is good यह भी क्या है लेंग्वेज है किन्तो इसके पहले दा का प्रियोग की है क्योंकि इसके बाद क्या है preposition है plus noun है ठीक है अब आप footwall भी सुमें प्राशिद है football is famous in the world आपको पता है खेल कुद के नाम के पहले आटकेस का प्रियोग नहीं करते है cricket भी सुमें प्राशिद है cricket is famous in the world अब यह रविवार सप्ता का अंतिम दिन है Sunday is the last day of the week आपको पता है कि सप्ता के दिनों के नाम के पहले आटकेस का प्रियोग नहीं करते है इस मा का रविवार मेरे लिए अच्छा नहीं है the Sunday of this month is not good for me किन्तु यहाँ पर सप्ता के दिन के नाम के पहले आटकेस का प्रियोग दा का प्रियोग इसलिए कि है क्योंकि इसके बाद preposition प्लस नाव नहीं ठीक है अब है इस मा का रविवार मेरे लिए अच्छा नहीं है तो the Sunday of this month is not good for me अब है कि January साल का पहला मेना है January is the first month of the year यहाँ देना है आपको पता है मेनों के नाम के पहले आटकेस का प्रियोग नहीं करते है और यहाँ परता का प्रियोग इसलिए कि क्योंकि यहाँ क्या है क्रम सुचक संक्या अक्छर में लिखा हुआ है अब है 2005 इसलिए की जन्वरी मेरे लिए अच्छी थी थीक है तो the January of 2005 was good for me अब है जन्वरी फर्वरी और मार्च पर्व से भरे राते हैं जन्वरी फर्वरी और मार्च पर्व से भरे राते हैं जन्वरी फर्वरी और मार्च आर कुल अब फेस्टिवर्स जारा गर्मी और बर्शात तीन मात पूर्ण रिद्वे हैं विंटर शमर और रेनी सेजन आर थी इंपर्टेंट सेजन्स जारा दुखदाई होता है विंटर एज पैन्फुल आपको पता है कि सीजन्स के नाम के पहले रित्मों के नाम के पहले आर्टिल्स का प्रियोग नहीं करते हैं समान नर्थ में बर्शात का मोसम कठनाईयों से भरा रहता है रेनी सीजन एज फुल ओफ डिपकल्टीज बर्शात का मोसम रेनी सीजन ठेक है इसके लिए बर्शात का मोसम रेनी सीजन ठेक है बर्शात का मोसम कठनाईयों से भरा रहता है रेनी सीजन एज फुल ओफ डिपकल्टीज और इसलिए सब्जेक्ट के नुशारें अपर इज का प्रियोग की है अब लकवा बहुत खतरनाक बिमारी है परलैसिस एज ए फैरी डेंजरस डिजिज लकवा बहुत खतरनाक बिमारी है परलैसिस एज वहरी डेंजरस डिजिज मैं आपको बता दू कि बिमारीों के नाम के पहले आर्थिकल्स का प्रियोग समाने अथ में